बात करते हैं mithun rashi की। जो mithun rashi के जातक हैं, आज आपको बेवजह वाद विवाद करने की जरूरत पड़ सकती है, लेकिन वाद विवाद से बचें, मध्यम मार्ग अपनावें। नए प्रकार के रोजगार से आय का संसाधन प्राप्त होगा, धन की स्थिति अच्छी होगी और यात्रा हो सकती है मित्रों के साथ, और मित्रों के मिलने से मन प्रसन्न होगा। राजनीतिज्ञों के लिए समय काफ़ी अच्छा चल रहा है और आज आपकी पदोन्नति हो सकती है, नए प्रकार के व्यापार कर सकते हैं। आयात निर्यात से धन मिलने की संभावना बन रही है। आर्थिक निवेश सोच समझ करके करें, कहीं भी पैसा पूंजी लगा देते हैं वो आपके लिए नुकसानदेह सिद्ध हो सकता है, जिससे आपको बचना है। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी बरतनी, खान पान पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना है? हरा वस्त्र दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है वेजिटेबल कलर और लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। भाई हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है नौ जुलाई दो हज़ार चौबीस, दिन है मंगलवार और आज तिथि है तृतीया, अश्लेषा नक्षत्र है और आपका सिद्धि योग है, गर्भ करण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के तीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के बाईस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह आठ बज के छब्बीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा रात्रि नौ बज के संतावन मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा कर्क राशि में। आज का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बज के अंठावन मिनट से लेकर के बारह बज के तिरपन मिनट दोपहर तक रहेगा। राहु काल है सायं काल तीन बज के चौवन मिनट से लेकर के पाँच बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशा शूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा कर्क राशि में है। कहते हैं कि चंद्रमा मनसो जायते, चंद्रमा मन का कारक है, अपनी स्व राशि पर है, कर्क राशि पर। तो आज जो कर्क राशि वाले जातक हैं, आज उनके सामने ढेर सारे सुंदर अवसर प्राप्त होगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी, अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाइए। अपने को फोकस करिए और फोकस करके अपने लक्ष्य के प्रति लग जाइए, आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। राहु काल में किया गया कार्य शुभ नहीं होता, दिक्कतें आती हैं। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं, व्यापार करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, नए तरह के कार्य करना चाहते हैं, तो आप क्या करें कि शुभ मुहूर्त में ही करें। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य फलित होता है। और एक चीज का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन लगता आपका यात्रा पूर्व निर्धारित है, पहले से फिक्स है, तो आप एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपकी यात्रा शुभद हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है मरकटेश महोत्साय सर्वशोक विनाशनम। यह जो महामंत्र है संकट मोचन श्री हनुमान जी का है। अगर आप हनुमान जी की दिल से आराधना करते हैं, इस मंत्र का जप करते हैं, तो चाहे आपका संकट जितना बड़ा हो, हनुमान जी की कृपा से आपका संकट समाप्त हो जाएगा। अगर आपको दैविक, दैहिक, भौतिक तीनों प्रकार का परेशानियां हैं, दिक्कतें आ रही हैं, रोग और शत्रु से परेशान हैं, स्वास्थ्य को लेकर के चिंतित हैं, ऐसे परिस्थिति में लाल चंदन के माला से इस महामंत्र का जप करें, आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगा। अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं। कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन सेना में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, अपने माता पिता से कैसे रिश्ते होंगे, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, ये सारी बात हम आपको बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है।